हाय फ्रेंड्स, आज फिर से एक नए वीडियो के साथ हमारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपने Laptop से या फिर Computer से या तो फिर चाहे तो मोबाइल से भी इंटरनेट के माध्यम से अपने Aadhaar Card को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। आज हम इस वीडियो में वही बात करेंगे कि अपने मोबाइल में, Laptop में, Computer में Aadhaar Card को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, वो भी PDF में। तो इससे पहले मैं आपको कुछ बता दूं Aadhaar Card के बारे में। जैसा कि Aadhaar Card को डाउनलोड करने के लिए सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है मोबाइल नंबर, जो कि आपके Aadhaar Card में रजिस्टर्ड होना चाहिए। यदि Aadhaar Card में अगर आपके मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप अपने नज़दीकी किसी Aadhaar Card यानी जन सेवा केंद्र में जा करके अपने मोबाइल नंबर को रजिस्टर्ड करा सकते हैं। यदि आप सरकारी संस्था से कराते हैं तो पचास रुपये लगते हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको बताऊं, अगर किसी प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं, यदि जो प्राइवेट प्राइवेट का अगर जो साइबर कैफ़े खोल रखा है वहाँ से आप अगर लिंक करवाते हैं मोबाइल नंबर को, तो वहाँ से पैसे ज़्यादा चार्ज करते हैं। इनफैक्ट ये अभी आज के डेट में जो है कि कई सारे जगह पे जो है कि Aadhaar Card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं हो पा रहा है, जिसके लिए आपको नज़दीकी किसी पीएनबी का हो या फिर एचडीएफसी का जो बैंक है वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा और उसी के अगेंस्ट आप वहाँ से आप मोबाइल नंबर को लिंक करवा सकते हैं। इससे पहले सबसे पहले आप उसको मोबाइल नंबर को लिंक करवाने के लिए आपको या तो फिर चाहे तो आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। अपने नज़दीकी आप जैसे ही एड्रेस डालेंगे, पिन को डालेंगे तो वहाँ का आपका नियर बाय में लोकेशन दिख जाएगा कि Aadhaar Card में हम मोबाइल नंबर को लिंक कहाँ से करवा सकते हैं। तो चलिए हम इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और Laptop से मैं आपको बता रहा हूँ कि अपने Aadhaar Card को डाउनलोड कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको Laptop में किसी क्रोम ब्राउज़र या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन करना होगा। देखिए, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, इस स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले जाना होगा आपको अपने Computer के क्रोम ब्राउज़र में या फिर अपने Laptop में इंटरनेट एक्सप्लोरर भी ओपन कर सकते हैं। तो जैसे हमने Laptop में गूगल को ओपन कर लिया और इस Aadhaar Card को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको इसमें जो है Aadhaar Card का जो मेन साइट है U I D A I, इस साइट को आपको ओपन करना होगा। आपको यहाँ गूगल में टाइप करना होगा और यहाँ क्लिक करना होगा। इसके बाद जैसे ही आप उसको सर्च करके आगे बढ़ते हैं तो गूगल पेज में ओपन करने के बाद आपको जो है यू आई डी ए आई का मेन वेबसाइट ओपन होगा। इस पेज को आपको ओपन करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अब जो है एक नया चेंज किया है फॉर्मेट यू आई डी एन ए, जो कि पहले था कि जैसे ही आप, जैसे मैंने आपको यहाँ क्लिक करके दिखाया यू आई डी ए आई पे, तो इसको ओपन करने के बाद जैसे ही ओपन क्लिक करते हैं उस पर आपको Aadhaar Card का पेज ओपन हो जाता। बट अब जो है एक नया अपग्रेडेशन लाया है कि इसमें आप जो है लैंग्वेज को पहले सेलेक्ट कर सकते हैं। आप जो भी लैंग्वेज को सिलेक्ट करना चाहें आप यहाँ से लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे हिंदी, इंग्लिश और तरह तरह के इसमें गुजराती, मराठी लैंग्वेज लिखे हुए हैं। इस लैंग्वेज को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैंने इंग्लिश को सिलेक्ट कर लिया। इस पर क्लिक करना होगा आपको। इस पर क्लिक करने के बाद में अब आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा सबसे मेन पेज में माई आधार। जैसे ही आप यहाँ पे माई आधार पे कर्सर लेकर के आएंगे तो कर्सर को लाने के बाद नीचे आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पे जैसे locate and enrolment centre, book and appointment, check Aadhaar status, आप कई जो भी आप आधार कार्ड के रिलेटेड जानकारी लेना चाहते हैं, आप यहाँ से इस ऑप्शन में जा कर के, फंक्शन में जा कर के आप यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। तो बेसिकली हमें इस वीडियो में आज आधार कार्ड को डाउनलोड करना है कि हम आधार कार्ड को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जैसे ही यहाँ पे माई आधार पे आप कर्सर लाते हैं तो आपको एक नीचे ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड आधार। इस डाउनलोड आधार पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपका थर्ड पेज ओपन होता है, जो कि यहाँ पे पेज में लिखा होता है वेलकम टू माई आधार, और यहाँ पे राइट हैंड साइड में आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देता है। इसके बाद यहाँ से हम लॉगिन पे क्लिक करते हैं। लॉगिन पे जैसे आपने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद सेम इसी पेज में आपको यहाँ पे जो है एंटर आधार, आपका जो भी आधार नंबर होगा, ट्वेल्व डिजिट का आधार नंबर होता है, जो कि आपने आधार कार्ड को यहाँ पे आधार कार्ड नंबर को एंटर करना होगा। तो चलिए मैं अपना आधार कार्ड एंटर कर लेता हूँ। जैसे मेरा आधार कार्ड नंबर है four six five double seven. इसके नीचे जस्ट आप जैसे ही आधार नंबर एंटर करेंगे, एंटर करने के बाद पे आपको यहाँ पे कैप्चा दिखाई देगा। इस कैप्चे को आपको एंटर करना होगा। जैसे जो भी स्मॉल लेटर में है तो स्मॉल लेटर में करेंगे, कैपिटल लेटर में है तो कैपिटल लेटर में करेंगे। इसमें कुछ न्यूमेरिक कैरेक्टर और आपको डिजिट्स में भी आते हैं, तो आपको यहाँ से एंटर करना होगा। तो आई थिंक यहाँ पे एक्स जो है बड़ा है कैपिटल लेटर में, एक्स को हमने टाइप किया। इसके बाद नाइन कैपिटल में ए, कैपिटल डब्लू डब्लू। इसके बाद आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप अगर अपने सेंड ओटीपी आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा, रजिस्टर्ड होगा, उस नंबर पे आपका एक ओटीपी आएगा। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे ही आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो नंबर आपके पास होना चाहिए। इनकेस अगर वो नंबर आपके पास अवेलेबल नहीं है, किसी रिलेशनशिप या किसी फ्रेंड के पास है, तो आप उनको यहाँ पे ओटीपी सेंड करने से पहले आप उनको कॉल करके बता सकते हैं कि एक मैं अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर रहा हूँ, इसके लिए आपके यानी कि जो मेरा नंबर है उस नंबर पर आपका जो है एक ओटीपी जाएगा, तो वो आपको ओटीपी शेयर करना होगा। इसके बाद आप यहाँ पे ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही ओटीपी, यहाँ पे हमारा जो है आधार कार्ड नंबर इनवैलिड आ रहा है, हमने आई थिंक आधार नंबर गलत डाल दिया। अब जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर लिख रहा है ओटीपी जनरेशन सक्सेसफुल, यानी कि जो ओटीपी यहाँ सेंड करना था उसने ओटीपी सेंड कर दिया। इनकेस कभी-कभी क्या होता है कि नेटवर्क एरर होने के कारण ओटीपी भी नहीं जाता है, तो यदि कभी आपके पास अगर ओटीपी रिसीव नहीं होता है तो इस दौरान में आप यहाँ से रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करके दोबारा आप ओटीपी को रिसीव कर सकते हैं। बट इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ दिख रहा है कि resend OTP will be enabled in thirty second, thirty five second, जो भी यहाँ पे सेकंड चल रहे हैं इसके अकॉर्डिंग आपको रिसेंड को करना होगा। जैसे कि अभी हमारे पास कोई ओटीपी रिसीव नहीं हुआ है तो इसके लिए हमें कुछ वेट करना होगा 25 सेकंड के लिए। जैसे ही हम अपना वेट करते हैं, अगर आता है तो ठीक है, आफ्टर दैट नहीं आता है तो फिर हम इस पर रिसेंट पर क्लिक करके दोबारा हम ओटीपी को रिसीव करेंगे। अभी हम वेट कर लेते हैं, अभी हमारे पास कोई ओटीपी आया नहीं है। तो आप भी इसी प्रकार से अपने लैपटॉप से या कंप्यूटर मोबाइल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सेम आपको मोबाइल से डाउनलोड करने के लिए इंटरनेट में जाना होगा और वहाँ से जैसे मैंने प्रोसेस बताया उसी प्रोसेस के अकॉर्डिंग आपको फॉलो करना होगा। बट अभी तक देखते हैं हमारा टाइम आउट हो गया और यहाँ पे आधार ओटीपी अभी तक नहीं आया। आई थिंक मेरा आधार कार्ड नंबर तो गलत नहीं है। अब मैं इसको दोबारा रिसेंड ओ टी पे क्लिक किया। जैसे ही हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद पे अब मेरे पास जो ओटीपी प्राप्त हो गया, जैसे कि हमारे पास ओटीपी यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा। हमने अपने मोबाइल को Laptop से कनेक्ट कर रखा है, लिंक डिवाइस कर रखा है। तो जैसे ही मोबाइल में फ़ोन आएगा या फिर मैसेज आता है, कोई भी चीज़ें अगर मोबाइल से फ़ोन कॉल्स आते हैं तो हमारे Laptop में कनेक्टिविटी किया हुआ है, तो जैसे ही मोबाइल में आएगा तो मेरे Laptop में भी रिसीव हो जाता है। तो अब इसमें हमने क्या करा कि हमारे पास एक ओ टी पी रिसीव्ड हुआ है जो कि nine triple eight two zero. अब यहाँ पे हम एंटर करेंगे nine triple eight two zero. अब यहाँ से लॉगिन पे क्लिक करेंगे। कहीं भी इस वीडियो में आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा, कहीं भी किसी प्रकार के कोई कन्फ्यूज़न होता है आधार कार्ड के रिलेटेड, डाउनलोड करने के रिलेटेड, तो आप इस वीडियो में कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। अब जैसे ही आपने वहाँ पर लॉगिन पे क्लिक किया, लॉगिन पे क्लिक करने के बाद में आधार कार्ड हमारे यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। अब आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे एक राइट साइड में जो है एक फ़ोटो आ रहा है, जो जिसका भी अगर आप अपना आधार कार्ड को लॉगिन करते हैं तो आपका फ़ोटो आएगा। यहाँ पे मैंने अपना आधार कार्ड को लॉगिन किया है तो मेरा यहाँ पे फ़ोटो आ गया। अब इसके बाद यहाँ पे सर्विसेज में दिया हुआ है, इसमें कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे download Aadhaar, order Aadhaar PVC card, online update services, यानी कि आप इसमें से कोई भी चीज़ें ऑर्डर आधार कार्ड, जैसे आपके अगर आधार कार्ड खो गया है तो एक होता है कि जैसे डेबिट कार्ड, यानी कि जो एटीएम कार्ड की तरह जो थोड़ा सा हार्ड कॉपी होता है, हार्ड जो हार्ड टाइप का जो कार्ड होता है, उस तरह का कार्ड अगर आप ऑर्डर करना चाहें तो यहाँ से डायरेक्ट ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, जो कि उसका चार्ज भी फिफ्टी रुपीज़ होता है अप्रॉक्स, ऐसे ही। तो इसके लिए हम आगे नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। फिलहाल अभी हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं डाउनलोड करने के लिए, यानी कि आधार कार्ड को डाउनलोड कैसे करना है। अब यहाँ पे आधार कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आधार कार्ड पे डाउनलोड आधार पे हमने क्लिक किया, यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होते हुए दिखाई दिया। अब यहाँ पे लिख रहा है कि review your review your demographics data, यानी कि अब यहाँ से हमारा जो भी आधार कार्ड का डेटा है यहाँ पे शो कर रहा है। अब यहाँ पे नेम दिख रहा है, यहाँ पे नाम है, हिंदी में नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर, इस तरह से आपका जो भी आधार कार्ड में एड्रेस होगा वो सारी चीज़ें यहाँ पे शो करता है। अब अब हम इसके आगे बढ़ते हैं कि हमें इस आधार कार्ड को डाउनलोड करना है। अब यहाँ से राइट साइड में एक ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड का, यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे आपको डाउनलोड पे क्लिक करना होगा, जैसे ही हमने क्लिक किया और यहाँ पे ऑथेंटिकेशन रिक्वेस्ट फेल्ड, जैसे कि यहाँ पे फेल्ड हो गया तो किसी टेक्निकल इशू कारण फेल्ड भी हो जाता है, तो हमने इसे दोबारा रिट्राई डाउनलोड किया, इस पर क्लिक किया। करने के बाद में अब आगे देखते हैं डाउनलोड होता है नहीं। हाँ, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है ई आधार, और ये नंबर को देख करके PDF में शो कर रहा है। अब तो यहाँ पे आधार कार्ड डाउनलोड हो गया। अब जैसे यहाँ पे लिख रहा है कि एक पॉपअप मैसेज आता है कि congratulations your Aadhaar card has been successfully downloaded, यानी कि आपका जो आधार कार्ड है पूरी तरीके से, पूर्ण तरीके से डाउनलोड कर दिया गया है। अब इसमें होता क्या है कि जैसे आपको अगर अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर लेते हैं PDF फाइल में, तो उस आधार कार्ड को ओपन करने के लिए उसका पासवर्ड भी होता है, विदाउट पासवर्ड को आप उसे ओपन नहीं कर सकते हैं।
जैसे आपका नाम राकेश कुमार है तो और डेट ऑफ बर्थ जो भी है जैसे चौदह पाँच नाइनटीन नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सेवन ऐसे कुछ भी आधार कार्ड है, डेट ऑफ बर्थ है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको आधार कार्ड में पासवर्ड को जो जनरेट करना होगा आपके नेम का कैपिटल लेटर में स्टार्टिंग के फोर लेटर, जैसे कि राकेश तो आर ए के ई यानी कि आर ए के ई और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ का लास्ट ईयर जो होगा उस ईयर का फोर डिजिट को एंटर करना होगा। जैसे राकेश कुमार का डेट ऑफ बर्थ है चार अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे, तो उसके लिए आपको करना होगा R A K E one nine nine five. आप जैसे ही टाइप करेंगे ये आपका ओपन हो जाएगा। तो चलिए मैं अपने आधार कार्ड को यहाँ पे ओपन करता हूँ। जैसे हमने इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आता है this document is password protected, please enter a password. जैसा मैंने आपको एग्जांपल में बता दिया कि किस प्रकार से आप पासवर्ड एंटर कर सकते हैं। तो जैसे मेरा पासवर्ड हो गया, मैंने टाइप कर दिया। अब यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है या फिर आप एंटर करेंगे उसके बाद भी आधार कार्ड ओपन हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया, अब यहाँ से मेरा आधार कार्ड शो हो रहा है। तो जैसा कि अभी आपने देखा इस वीडियो में मैंने आपको बताया आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए कि आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। I hope कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से मैं वर्बली आपको ब्रीफ कर दूं, आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपके पास रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि आधार कार्ड में रजिस्टर्ड होना चाहिए। आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जब रजिस्टर्ड होगा, इसके बाद आप इंटरनेट पे आधार कार्ड का main website U I D A I पे जाकर के लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद में फिर आपको पहला पेज जो होगा U I D A I, इस पर क्लिक करना होगा। सेकंड पेज आपका यहाँ पे ओपन होगा और ओपन करने के बाद यहाँ माई आधार पे कर्सर जब लेके जाते हैं तो यहाँ पे आपको डाउनलोड आधार का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद थर्ड ऑप्शन में आपको लॉगिन का आता है जो मैंने पहले दिखा दिया, और लॉगिन करने के बाद आपको आधार नंबर और कैप्चा को डालना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल पे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी रिसीव्ड होगा, उसको आपको एंटर करके और आप आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद जब उसको ओपन करना होगा PDF फाइल में, तो नाम का चार लेटर स्टार्टिंग का कैपिटल लेटर में और डेट ऑफ बर्थ का लास्ट का फोर डिजिट आपको एंटर करना होगा, आपका आधार कार्ड ओपन हो जाएगा। आप उसको फिर वहाँ से जैसे ओपन होने के बाद पे यहाँ से डायरेक्टली आप चाहें तो अपने सिस्टम में, कंप्यूटर में डाउनलोड भी कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के लिए आपको जहाँ भी जो भी पाथ में आपको इसको रखना है आप वहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे डाउनलोड में अगर हमें रखना है या डेस्कटॉप पर सेव करना है तो डेस्कटॉप पर क्लिक किया और यहाँ से इस फाइल का नाम हम दे देंगे। जैसे मेरा आधार कार्ड का है तो रंजन शर्मा आधार कार्ड, इसको हमने लिख दिया और यहाँ पे सेव कर दिया। ये हमारा जो है आधार कार्ड जो है डेस्कटॉप पे सेव हो गया। आप यहाँ से ओपन भी करना चाहें तो अगेन आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। यहाँ से जैसे हमने पासवर्ड एंटर किया, इसमें हमारे यहाँ पे आधार कार्ड ओपन हो गया। सेम इसी प्रकार से आप भी अपने कंप्यूटर या लैपटॉप या तो फिर मोबाइल में भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक करें और किसी भी प्रकार के आपको क्वेरी है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ में बेल आइकन को दबा दें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।